Hello guys, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 29 अक्टूबर 2020 और आज की डेट के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं वो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। साथ ही देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स और उसके बाद है क्विज, तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, which country's postal service has signed agreement with India Post for electronic exchange of data? किस देश की डाक सेवा ने डेटा के इलेक्ट्रॉनिक विनिमय के लिए इंडिया पोस्ट के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तभी हाल ही में यूएसए की पोस्टल सर्विस, जिसे कहा जाता है यूएसपीए यानी यूनाइटेड स्टेट्स पोस्टल सर्विस, उन्होंने इंडिया पोस्ट के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया है और ये एग्रीमेंट साइन किया गया है दोनों देशों के बीच इलेक्ट्रॉनिक डेटा एक्सचेंज के लिए। तो ये एग्रीमेंट साइन किया गया है भारत और यूएसए के बीच ताकि जो पार्सल्स और शिपमेंट्स का एक्सपोर्ट होता है दोनों देशों के बीच तो उसको और भी ज़्यादा आसान बनाया जाए। ओके, ये एग्रीमेंट के द्वारा जो भी रिस्पेक्टिव बॉडीज़ हैं दोनों देशों की, तो जो भी शिपमेंट और पार्सल एक्सपोर्ट किए जाने वाले हैं तो उनका जो इन्फॉर्मेशन है वो इलेक्ट्रॉनिक ही भेज देंगे, यानी एक तरह से ऑनलाइन उस डेटा को भेज दिया जाएगा पहले ही। तो इस तरह से जो शिपमेंट है वो वहाँ पे पहुँचने से पहले ही उस शिपमेंट और पार्सल का इन्फॉर्मेशन वहाँ की जो रिस्पेक्टिव बॉडीज़ हैं उनके पास पहुँच जाएगा। तो इस तरह से कस्टम में भी काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा समय भी बचा जा सकता है और इससे जो पोस्टल सर्विसेज है उसको भी सुधारा जा सकता है दोनों देशों में। तो पुराने डेटा के अनुसार, जो कि 2019 का है, 2019 के डेटा के अनुसार जितने भी स्मॉल पैकेट और लेटर्स भेजे गए हैं भारत के द्वारा एक्सपोर्ट किए गए हैं, उनमें से लगभग 30% यूएसए में भेजे गए हैं। और भारत द्वारा जितने भी पार्सल और शिपमेंट या पैकेट्स रिसीव किए गए हैं पिछले साल, तो उनमें से लगभग 60% यूएसए से आए हैं। और यूएसए के बारे में बात करें तो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं डोनाल्ड ट्रंप। ओके, कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, वॉशिंगटन डीसी और करेंसी है यूएस डॉलर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the new president of Bolivia? Bolivia के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तभी हाल ही में लुइस आर के बने हैं बोलीविया के नए राष्ट्रपति। ओके, लुइस आर के। और जो वेवेल रामकलावन है ये भारतीय मूल के राष्ट्रपति बने हैं सेशेल्स में। ओके, कहाँ के? सेशेल्स। उसके अलावा जो साद हरीरी हैं, साद हरीरी लेबनान के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए हैं कुछ ही दिनों पहले। ओके, लेबनान के प्राइम मिनिस्टर बने हैं। और जो मुख्तार औने हैं, मुख्तार औने कुछ ही दिनों पहले माली में नए प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर बने हैं। तो बोलीविया के प्रेसिडेंट बने हैं लुइस आर के और ये सक्सीड करेंगे जीनी एनेस को। यानी इनके पहले राष्ट्रपति थे बोलीविया के जीनी एनेस, और अब जीनी एनेस की जगह नए प्रेसिडेंट बनेंगे लुइस आर्के। और बात करें बोलीविया के बारे में तो यहाँ की दो कैपिटल्स हैं, एक है ला पैज और दूसरी है सुक्र। ला पैज और सुक्र। करेंसी है बोलीवियानो और प्रेसिडेंट बने हैं लुइस आर्के। नेक्स्ट क्वेश्चन है which bank has published eco WRAP report? किस bank ने इको रैप रिपोर्ट प्रकाशित की है? तो अभी हाल ही में स्टेट bank ऑफ इंडिया यानी एसबीआई ने प्रकाशित किया है इको रैप रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट की जो मेन हाईलाइट रही वो ये थी कि कोविड नाइन्टीन का जो पेंडेमिक आया तो इस पेंडेमिक के दौरान जो धन जनधन अकाउंट्स होते हैं, ओके, प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट्स जो हैं उनको खुलवाने में यानी नए जनधन अकाउंट खोलने में लगभग साठ परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है। ये इस रिपोर्ट का मेन हाईलाइट था कि जनधन अकाउंट खुलवाने में साठ प्रतिशत की बढ़ोतरी आई है। तो इस रिपोर्ट में और भी बहुत सी हाईलाइट्स थी, जैसे कि एक तो हो गई जनधन अकाउंट खुलवाने में साठ परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है। दूसरा ये जो जनधन अकाउंट हैं इनको यूज़ करने में भी बढ़ावा हुआ है इनके यूज़र्स में। उसके अलावा ऐसे रीजन्स जहाँ पे चोरी का ज़्यादा खतरा है वहाँ पे ये अकाउंट्स का यूसेज जो है वो बढ़ा है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, हरियाणा जैसे स्टेट्स में जो P M J D Y accounts हैं इनमें गिरावट यानी डिक्लाइन देखी गई। और ये P M J D Y यानी प्रधानमंत्री जनधन योजना जो है इसे लॉन्च किया गया था अगस्त 2014 में, और इस स्कीम को लॉन्च किया गया था national mission for financial inclusion के अंडर में, ताकि जो भी जितने भी पीपल्स हैं, एडल्ट्स हैं, तो हर एक एडल्ट्स के पास उनका एक बेसिक banking अकाउंट हो, उनके पास एक क्रेडिट का एक्सेस हो, ओके, उनको फाइनेंशियल के बारे में अवेयरनेस हो, उनके पास वित्तीय जानकारी हो, उनके पास फाइनेंशियल लिटरेसी हो, और उनके पास इंश्योरेंस और पेंशन जैसे चीज़ों का भी नॉलेज होना चाहिए। तो इसलिए लॉन्च किया गया था प्रधानमंत्री जनधन योजना। तो ये रिपोर्ट जारी की है स्टेट bank ऑफ इंडिया ने। तो आइए देख लेते हैं स्टेट bank ऑफ इंडिया के बारे में। तो सबसे पहले 1806 में आया था bank ऑफ कलकत्ता, और उसके बाद 1840 में bank ऑफ बॉम्बे, और उसके बाद अठारह में आया था bank ऑफ मद्रास। उसके बाद 1921 में इन तीनों ही bank को मर्ज करके एक नया bank बनाया गया था, इंपीरियल bank ऑफ इंडिया। ये bank 1921 में बनाया गया और ये चला 1955 तक। उसके बाद 1 जुलाई 1955 को इसे चेंज करके बना दिया गया था स्टेट bank ऑफ इंडिया। तो इसकी स्थापना मनाई जाती है 1 जुलाई 1955 को मानी जाती है, और 1 जुलाई को ही भारत में एसबीआई डे के रूप में मनाया जाता है। और प्रेजेंट में यहाँ के नए चेयरमैन बने हैं दिनेश कुमार खारा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग के लिए। एसबीआई के नए चेयरमैन बने हैं दिनेश कुमार खारा और इन्होंने रिप्लेस किया है रजनीश कुमार जी को। स्टेट bank का हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में, और टैगलाइन भी याद रखिएगा, पांच टैगलाइन है स्टेट bank ऑफ इंडिया की: the nation banks on us, pure banking nothing else, with you all the way, the banker to every Indian और a bank of common man.
नेक्स्ट क्वेश्चन है which state has launched Sumangal portal and a web portal for student scholarships. किस राज्य ने सुमंगल पोर्टल और छात्रवृत्ति के लिए एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी ने उड़ीसा में शुरू किए हैं दो वेब पोर्टल। एक है सुमंगल पोर्टल जो कि लॉन्च किया गया है इंटर कास्ट मैरिज के लिए, और दूसरा पोर्टल लॉन्च किया गया है जो वहाँ के स्टूडेंट्स हैं उनके स्कॉलरशिप के लिए, और उसका नाम है Odisha state scholarship portal. Okay, क्या नाम है दूसरे पोर्टल का? उड़ीसा स्टेट स्कॉलरशिप पोर्टल। तो ये दो पोर्टल लॉन्च किए गए हैं। तो ये जो पहला पोर्टल है उड़ीसा स्टेट स्कॉलरशिप पोर्टल, ये लॉन्च किया गया है ताकि जो भी स्टूडेंट्स हैं उड़ीसा में उनको सीमलेस और ट्रांसपेरेंट तरीके से स्कॉलरशिप का बेनिफिट मिले। तो इस स्कीम के अंडर में लगभग 11 तरह की स्कॉलरशिप ऑफ़र किए जाएँगे, जिसमें 8 स्टेट डिपार्टमेंट के द्वारा, जिसमें कि लगभग 11 लाख बेनिफिशरी स्टूडेंट्स को फ़ायदा होगा। और मेनली ये होंगे schedule caste, schedule tribe, OBC और अदर एजुकेशनल बैकवर्ड क्लासेस से। ओके, जिन्हें भी स्कॉलरशिप की ज़रूरत है उन्हें कवर किया जाएगा। तो लगभग 11 लाख बेनिफिशरी को बेनिफिट मिलेगा इससे। और दूसरी जो स्कीम है सुमंगल पोर्टल, ये लॉन्च किया गया है जो इंटर कास्ट या इंटर एथनिक मैरिज होती है उसके लिए। तो चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी ने कहा कि अगर इस तरह की मैरिज को सपोर्ट किया जाए, इंटर कास्ट और इंटर एथनिक मैरिज को, तो जो सोसाइटी है उसमें इक्वालिटी को प्रमोट किया जा सकता है, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन को रिड्यूस किया जा सकता है और यूनिटी को भी इससे बढ़ावा मिलेगा, सोशल यूनिटी को। तो इसीलिए ये पोर्टल शुरू किया गया है इंटर कास्ट या इंटर एथनिक मैरिजेस के लिए। तो जो भी बेनिफिशरीज़ हैं वो इससे ढाई लाख रुपए तक का बेनिफिट अवेल कर सकते हैं। बात करें उड़ीसा की तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, गवर्नर हैं गणेशी लाल और कैपिटल है भुवनेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has led Indian delegation in the recently held sixth BRICS parliamentary forum. हाल ही में आयोजित छठे ब्रिक्स संसदीय मंच में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किसने किया है? तो अभी हाल ही में लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला जी ने भारत के प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया है। जो अभी हाल ही में हुई है सिक्स्थ ब्रिक्स पार्लियामेंट्री फोरम, यानी कि छठा ब्रिक्स संसदीय मंच। तो वहाँ पे ओम बिरला जी ने भारत की डेलीगेशन को लीड किया है। ओम बिरला जी कौन है? ओम बिरला जी हैं लोकसभा के स्पीकर। तो इस फोरम में ब्रिक्स के जो भी मेंबर स्टेट हैं, जैसे कि जो ब्राज़ील, चाइना, साउथ अफ्रीका के और रशिया और इंडिया, तो यहाँ से जो भी वहाँ के पार्लियामेंट्स हैं, जितने भी मेंबर्स हैं उनके पार्लियामेंट्स के स्पीकर यहाँ पे पार्टिसिपेट हुए वर्चुअली। और इसके लिए एक थीम रखी गई थी, BRICS partnership in the interest of global stability, innovative growth and general safety, parliamentary dimension. ये थीम थी। और इस जो फोरम है इसको इसकी अध्यक्षता की है जो रशिया के फेडरल असेंबली के चेयरमैन हैं उन्होंने। तो इस फोरम में मेनली डिस्कस किया गया कि जो भी ब्रिक्स कंट्रीज़ हैं तो वहाँ के पीपल्स की जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है उसको किस तरह से इम्प्रूव किया जा सकता है। उसके अलावा जो कोविड नाइन्टीन की पेंडेमिक चल रही है उस तरह से उस दौरान सिटीजन्स की प्रोटेक्शन किस तरह से करनी है। उसके अलावा जो भी कोविड नाइन्टीन के बाद का पीरियड होगा तो वहाँ पे पब्लिक हेल्थ केयर और इकोनॉमिक रिहेबिलिटेशन के लिए क्या-क्या इनिशिएटिव उठाने हैं। उसके अलावा जो एमएसएमई हैं किस तरह से उनको सपोर्ट करना है और पार्लियामेंट्री कोऑपरेशन बढ़ाने के लिए ब्रिक्स कंट्रीज़ के बीच में क्या नए इनिशिएटिव लॉन्च करने हैं, तो इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस किया गया इस फोरम में। और जो ब्रिक्स है तो इसमें पाँच कंट्रीज़ मेंबर हैं, जैसे कि नाम से पता चल रहा है, बी से है ब्राज़ील, आर से रशिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won the third term as the president of Guinea. Guinea के राष्ट्रपति के रूप में तीसरा कार्यकाल किसने जीता है? तभी हाल ही में अल्फा कॉन्डे ने जीता है गिनी के राष्ट्रपति के रूप में तीसरा कार्यकाल, यानी कि ये पिछली दो बार से यहीं राष्ट्रपति रह रहे हैं गिनी के, और तीसरी बार फिर से इन्होंने चुनाव जीत लिया है और ये तीसरे कार्यकाल के लिए फिर से राष्ट्रपति चुने गए हैं गिनी के। और इनका नाम क्या है? अल्फा कोंडे। इसके अलावा जो सादिर जापारोव हैं, सादिर जापारोव हाल ही में किर्गिस्तान के किर्गिस्तान के नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। बिस्र अल खसावने अभी कुछ ही दिनों पहले जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री बने हैं और अलेक्जेंडर दे क्रू, अलेक्जेंडर दे क्रू बने हैं बेल्जियम के नए प्रधानमंत्री। ठीक है, और गिनी के प्रेसिडेंट बने हैं अल्फा कोंडे। बात करें गिनी की तो यहाँ की कैपिटल है कोनाक्री, करेंसी है गिनियन फ्रैंक, प्रेसिडेंट बने हैं अल्फा कोंडे और प्राइम मिनिस्टर हैं Ibrahima Kassory Fofana. Next question है, who has inaugurated the D S T I I E S T solar P V hub at Shibpur in West Bengal. Paschim Bengal के शिवपुर में D S T I I E S T solar P V hub का उद्घाटन किसने किया है? तभी हाल ही में एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने इनॉग्रेशन किया है D S T I I E S T solar P V hub का, और इसका इनॉग्रेशन किया गया है वेस्ट बंगाल के शिवपुर में। ओके, और ये शिवपुर कहाँ है? तो ये वेस्ट बंगाल के हावड़ा डिस्ट्रिक्ट पे है। तो ये जो सोलर पीवी हब है इसका कॉन्सेप्ट लाया गया था 2018 में। 2018 में एक आइडिया दिया गया था कि एक वर्ल्ड क्लास रिसर्च फैसिलिटी होनी चाहिए जो कि एक सेंट्रल नोड की तरह काम करे, जहाँ पे सोलर एनर्जी से रिलेटेड नॉलेज मिले, कि किस तरह से उसका फैब्रिकेशन करना है, सोलर फोटोवोल्टेक्स किस तरह से बनाने हैं, कि सोलर फील्ड में रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए, उसके अलावा सोलर फोटोवोल्टेइक मॉड्यूल कैसे बनाना है और सोलर सेल्स का और सोलर फोटोवोल्टेइक सिस्टम का टेस्टिंग करने के लिए एक वर्ल्ड क्लास रिसर्च फैसिलिटी होनी चाहिए। तो इसीलिए ये नया सोलर पीवी हब की स्थापना की जा रही है, कहाँ पे? वेस्ट बंगाल के शिवपुर में।
और इसका इनाग्रेशन हो चुका है और इसके बन जाने से जो नॉर्थ ईस्टर्न का रीजन है भारत में, वहाँ पे जो इकोनॉमिक कंडीशन है उसको काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। ओके, और जो नई नई सोलर से रिलेटेड टेक्नोलॉजीज़ हैं वो भी पहुंचाई जा रही हैं, वहाँ पे चीज़ें स्वदेशी बने, स्वदेशी टेक्नोलॉजीज़ को बढ़ावा मिले नॉर्थ ईस्ट में भी। ओके, किस तरह से जो सोलर सेल्स हैं उनका टेस्टिंग करना है, किस तरह से फैब्रिकेशन करना है, ओके, किस तरह से सोलर फोटोवोल्टिक मॉड्यूल बनाना है, तो इन सब चीज़ों के बारे में ट्रेनिंग भी दी जाएगी। और भारत के ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट रीजन में सोलर एनर्जी को बढ़ावा दिया जाएगा और इकोनॉमिक को भी इससे बूस्ट मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which initiative will organise India Australia circular economy hackathon, that is I S. Bharat Australia circular economy hackathon यानी कि आई एस कौन आयोजित करेगा? तभी हाल ही में नीति आयोग का अटल इनोवेशन मिशन ऑर्गेनाइज कराएगा India Australia circular economy hackathon, जिसे शॉर्ट में कहा गया है आई एस। और आप यहाँ पे देख रहे होंगे सर्कुलर इकोनॉमी, इसका मतलब क्या होता है? तो सर्कुलर इकोनॉमी एक ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम है जो कि जो भी वेस्ट होते हैं उनका रिडक्शन करता है, जितने भी तरह के रिसोर्सेस हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा रीयूज़ किया जाता है और कोशिश की जाती है कि कम से कम वेस्ट जो है डेवलप हो और अगर कोई वेस्ट हो रहा है तो उसको दोबारा से यूज़ में लाया जाए। तो इन सब चीज़ों के लिए जो सिस्टम बनाया जाता है इसे कहा जाता है सर्कुलर इकोनॉमी। तो ये जो India Australia circular economy hackathon है यानी आई एस है, इसे लॉन्च किया जाएगा in association with C S I R O और ये इसे लॉन्च किया जाएगा सात और आठ दिसंबर 2020 को। और इसका जो आइडिया है, इसका आइडिया दिया गया था चार जून 2020 को, जब भारत और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्रियों के बीच में एक वर्चुअल समिट हुआ था तो वहीं पे इसका आइडिया दिया गया था। वहाँ पे डिसाइड किया गया था कि जो भी सर्कुलर इकोनॉमी है इसको बूस्ट करने के लिए अलग-अलग तरह के इनोवेटिव वेज खोजने के लिए एक हैकाथॉन लॉन्च किया जाएगा, जिसका नाम दिया गया है India Australia circular economy hackathon. तो आई एस का मेन एम है जो सर्कुलर इकोनॉमी चैलेंजेस हैं इनको पूरा करना और किस तरह से जो वेस्ट है उनको एलिमिनेट करना और जो भी वेस्ट है उनको रीयूज़ भी करना। तो जो भी ब्राइट माइंडेड स्टूडेंट्स हैं, स्टार्टअप हैं या एम एस एम ई हैं, भारत और ऑस्ट्रेलिया दोनों ही के, तो दोनों अपने अपने इनोवेटिव आइडियाज़ देंगे और टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस देंगे कि किस तरह से वेस्ट को एलिमिनेट करना है या वेस्ट को रीयूज़ करना है। तो आई एस का फोकस ये है कि जो भी आइडियाज़ या सॉल्यूशंस दिए जा रहे हैं उन स्टूडेंट, स्टार्टअप या एम एस एम ई के द्वारा, तो उनको डेवलप करना, ओके, उनको आइडेंटिफाई करना और उनको डेवलप करना। और जो भी स्टूडेंट, स्टार्टअप या एम एस एम ई शॉर्टलिस्ट होंगे उनको इस हैकाथॉन में इनवाइट किया जाएगा और एक स्टूडेंट और एक स्टार्टअप एम एस एम ई को जो है तो प्राइज़ डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा उसी हैकाथॉन में। पर थीम एक स्टूडेंट और एक स्टार्टअप एम एस एम ई, और इसके लिए चार थीम रखी गई हैं। पहले थीम है innovation in reducing packaging waste, दूसरी है innovation in food supply chains avoiding waste, तीसरी है creating opportunities for plastic waste reduction और चौथी है recycling critical energy metals and e waste. तो चारों ही थीम में दोनों देशों से एक स्टूडेंट और एक स्टार्टअप एम एस एम ई को चुना जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which state has allowed thirty percent reservation for the women as guards in fire and rescue services. किस राज्य ने फायर एंड रेस्क्यू सेवाओं में गार्ड के रूप में महिलाओं के लिए तीस प्रतिशत आरक्षण की अनुमति दी है? तभी केरला सरकार ने केरला की महिलाओं को तीस प्रतिशत का आरक्षण दिया है जो फायर और रेस्क्यू सर्विसेज है वहाँ पे गार्ड्स के लिए। यानी जो फायर एंड रेस्क्यू सर्विसेज है केरला की, वहाँ पे अब वुमेंस को भी अपॉइंटमेंट किया जाएगा, वहाँ पे अपॉइंट किया जाएगा वुमेंस का, और उसके लिए ही तीस परसेंट का रिजर्वेशन दिया गया है उन्हें। और इसे लॉन्च किया गया है ताकि जो वहाँ की वीमेंस हैं उनको उनको सशक्त बनाया जाए, उनको एम्पावरमेंट मिले। तो इसके पहले जो मेल्स हैं उनके लिए होमगार्ड रिजर्व रहता था, ओके। ऐसे मेल कैंडिडेट जो कि पुलिस से रिटायर हो चुके हैं, फायर फोर्स, एक्साइज, फॉरेस्ट और सेंट्रल डिफेंस फोर्सेस के जो भी मेल कैंडिडेट्स हैं जो रिटायर हो चुके हैं, उनके लिए होम गार्ड्स की पोस्ट जो है ये रिजर्व रखी जाती थी। तो अब उसी में तीस परसेंट का रिजर्वेशन महिलाओं के लिए रख दिया गया है, यानी अब महिलाओं को भी अपॉइंट किया जाएगा as a guard in fire and rescue services. तो केरला के चीफ मिनिस्टर हैं पिनराई विजयन, कैपिटल है तिरुवनंतपुरम और गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has inaugurated direct port entry facility of V O Chidambaranar port trust in Tamil Nadu. Tamil Nadu में V O Chidambaranar port trust की डायरेक्ट पोर्ट एंट्री सुविधा का उद्घाटन किसने किया है? तभी हाल ही में union minister of state for shipping independent charge Mansukh Mandaviya ji ने इनॉग्रेट किया है डायरेक्ट पोर्ट एंट्री फैसिलिटी का। और कहाँ पे किया है? V O Chidambaranar port trust, जो कि है तमिलनाडु में। तो ये जो फैसिलिटी शुरू की गई है तो इससे काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट के बिजनेस में आसानी होगी, okay, ease of doing business export में बढ़ेगा इससे। उसके अलावा जो ड्वेल टाइम है उसे भी काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस किया जा सकता है। उसके अलावा जो टैरिफ कॉस्ट होता है पोर्ट्स पे वो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा कमी आएगी और इंटरनेशनल ट्रेड को भी बढ़ावा मिलेगा इससे। तो पहले क्या था कि कोई फैक्ट्री से जो कंटेनर था ये दिया जाता था कंटेनर फ्रेट स्टेशन में और उसके बाद वहाँ से ये जाता था कंटेनर टर्मिनल पे। लेकिन अब ये जो डायरेक्ट पोर्ट एंट्री शुरू की गई है फैसिलिटी, तो जो भी कंटेनर्स हैं तो सीधे फैक्ट्री से इन्हें एक्सपोर्ट किया जाएगा कंटेनर टर्मिनल पे, ओके। ट्वेंटी फोर बाई सेवन ये सर्विस अवेलेबल रहेगी। तो सीधे जो फैक्ट्री का स्टफ्ड एक्सपोर्ट है, जो भी उनका कंटेनर है, उसको सीधे कंटेनर टर्मिनल तक पहुंचाया जाएगा। बात करें तमिलनाडु की तो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं एडापडी के पलानीस्वामी, गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित और कैपिटल है चेन्नई। तो ये देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर। सबसे पहले है Sarabpreet Singh authored the book Night of the Restless Spirits Stories from 1984। Sarabpreet Singh ने Nights of the Restless Spirits Stories from 1984 किताब लिखी।
Sushant More, Harshal Bhosle and Fabio Conti discovered a new species of flowering plant named Echinops sahyadricus in Sahyadri Hills, Maharashtra. Sushant More, Harshal Bhosle और फाबियो कोटी ने महाराष्ट्र के सह्याद्री पहाड़ियों में इचिनोप्स सह्याद्रिकस नाम से फूल के पौधे की एक नई प्रजाति की खोज की है। Nineteenth International Animation Day was observed on twenty eighth October. अट्ठाईस अक्टूबर को उन्नीसवां अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन दिवस मनाया गया। Kerala becomes first state to fix minimum support price for vegetable. तो हाल ही में सब्जियों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी तय करने वाला केरल पहला राज्य बना है। And the last is Amitabh Bachchan becomes country's most trusted, Virat Kohli most trendy and M S Dhoni becomes most innovative brand. Amitabh Bachchan देश के सबसे भरोसेमंद, विराट कोहली सबसे ट्रेंडी और एम एस धोनी सबसे रचनात्मक ब्रांड बने। तो अब समय है आज के क्विज़ का। आज के क्विज़ का क्वेश्चन है, where will the India's first logistic park be set up? Bharat का पहला लॉजिस्टिक पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो मेक श्योर इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दें कमेंट बॉक्स में। ये देखते हैं कल का क्वेश्चन। कल के क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, with which country's navy Indian navy has started SLINEX exercise. हाल ही में किस देश की नौसेना के साथ भारतीय नौसेना ने स्लिनेक्स अभ्यास शुरू किया है? तो इसका राइट आंसर था श्रीलंका। तो स्लिनेक्स जो एक्सरसाइज है ये होती है भारत और श्रीलंका की नेवीज़ के बीच में। तो नाम से भी आप समझ सकते हैं, एस एल से हो गया श्रीलंका, आई से हो गया इंडिया और एन से हो गया नेवल और ई एक्स से एक्सरसाइज। तो श्रीलंका इंडिया नेवल एक्सरसाइज। तो आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी है तो मेक श्योर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको आज के वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM channel की लिंक दे दी है, आप हमारे TELEGRAM channel पर जाके आज का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। उसके साथ ही आप FACEBOOK में मुझे फॉलो कर सकते हैं online studyacademy 20 पे, और आप INSTAGRAM में मुझे फॉलो कर सकते हैं online dot study dot academy search करके। तो मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो में कुछ नए current affairs के साथ, और साथ में देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स और क्विज तो होगा ही। तो मेक श्योर कल भी आप हमारे साथ इसी टाइम पे जुड़े। तब तक के लिए take care and thank you guys.